दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। इन दिनों decolonisation of Indian judicial system पर बहुत सारी बातें हो रही हैं। Decolonisation of Indian judicial system का मतलब कि जो औपनिवेशिक विरासत हमारे न्याय विधान की रही है, क्योंकि हम ब्रिटिश हुकूमत के मातहत थे। 1947 में जब हम आज़ाद हुए, कॉन्स्टिट्यूशन जब बन रहा था, उस वक्त भी हमारे देश के जो नीति निर्धारक थे, कहीं न कहीं उन पर ब्रिटिश हुकूमत के दौरान के कानूनों का असर था। बहुत सारी जो और जो विरासत के पहलू थे उनका असर था। तो कैसे उस औपनिवेशिक विरासत से मुक्त हुआ जाए और ज्यादा से ज्यादा सिस्टम को, जुडिशरी को, खासकर न्यायपालिका को कैसे और ज्यादा राष्ट्रीयकृत किया जाए, ये मकसद है इस तरह के विचार का। तो इस पर आजकल काफी गोष्ठियां, काफी सेमिनार हो रहे हैं। कई जगह हमने देखा कि राजनेता तो राजनेता, संविधान विशेषज्ञ और कुछ बड़े जो न्याय न्यायाधीश हैं, सुप्रीम कोर्ट के सर्विंग जो जजेस हैं, वे भी इस पर बात कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज decolonisation of Indian judicial system पर हम एक ऐसी ही टिप्पणी की चर्चा करेंगे, और यह टिप्पणी किसी और की नहीं, देश के जाने माने न्यायविद और भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश जस्टिस एस अब्दुल नजीर साहब की है। और यह जो टिप्पणी है, उन्होंने कोर्ट में नहीं, उन्होंने किसी मुकदमे की सुनवाई के दौरान नहीं, उन्होंने एक संगोष्ठी में यह टिप्पणी दर्ज कराई। और जो Livelaw नाम की एक एजेंसी है, जो आमतौर पे कानूनी जो पहलू हैं, कानूनी मामलों की जो प्रोसीडिंग होती है, जो गतिविधियां होती हैं, उसकी कोशिश करती है बेहतरीन रिपोर्टिंग की, और उसकी रिपोर्टिंग को काफी प्रामाणिक माना जाता है। तो मैंने Livelaw जो एजेंसी है उसकी जो रिपोर्ट्स हैं उसके आधार पर मैंने जब देखा कि जस्टिस एस अब्दुल नजीर साहब क्या कहते हैं, उन्होंने दरअसल एक संगोष्ठी जो हुई थी, इस संगोष्ठी के आयोजक एक अखिल भारतीय अधिवक्ता परिषद थी, एक संगठन है, और उस संगठन की संबद्धता देश के जो अपने आप को राष्ट्रवादी शक्तियां कहती हैं उनसे उनकी संबद्धता है। तो जस्टिस नजीर ने उस संगोष्ठी में जो बातें कही वो कुछ तो बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे उनका ये कहना है कि decolonisation of Indian judicial system के लिए शिक्षा के स्तर पर, शिक्षण के स्तर पर, खासकर कानून के जो छात्र हैं उनको नई नई चीजें पढ़ाई जानी चाहिए। ये बिल्कुल उनकी बात सही है कि जो नए चैलेंजेज हैं और कैसे भारत के जुडिशियल सिस्टम को ज्यादा राष्ट्रीयकृत बनाया जाए, कैसे समतामूलक बनाया जाए, कैसे इस प्रकार का बनाया जाए कि लोगों को बेहतर न्याय मिल सके, ये जो पहलू है इस पर निश्चित रूप से शिक्षण दिया जाना चाहिए। इसमें शायद ही किसी को ऐतराज होगा। लेकिन इस सिलसिले में जस्टिस नजीर जिन प्रमुख लोगों का नाम लेते हैं जो भारत की प्राचीन जो विरासत के बहुत महत्वपूर्ण उनको न्यायविद लगते हैं या जुडिशियल मामलों के बड़े एक्सपर्ट्स दिखते हैं, ऐसे लोगों का वो नाम लेते हैं और उसमें जो नाम लेते हैं वो है मनु, नारद, बृहस्पति कौटिल्य और याज्ञवल्क्य। उनका मानना है कि ऐसी जो प्राचीन शख्सियतें हैं इनसे प्रेरणा लेने की जरूरत है। न्याय व्यवस्था के भारतीकरण का ये रास्ता इससे दिखता है, इससे नजर आता है। अब सवाल इस बात का है कि जिन लोगों का नाम लेते हैं उसमें मनु भी है। जो अन्य लोग हैं नारद से लेकर अन्य लोग, उनके बारे में भी नहीं कहा जा सकता है कि आधुनिक राष्ट्र निर्माण जो भारत का हो रहा है उसमें वो कितने रिलेवेंट और कितने रिलेवेंट नहीं है। लेकिन मनु के बारे में तो हमारे समाज के व्यापक हिस्से में आम सहमति है कि वो आज की तारीख में, आज के आधुनिक भारतीय राष्ट्र के निर्माण के किसी भी क्षेत्र के लिए वो रिलेवेंट नहीं है। और ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, ये बात इस देश में, इस देश को जिन्होंने संविधान पेश किया, जिन्होंने संविधान का निर्माण करने में अहम भूमिका निभाई, जो ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे संविधान की और भारत के जो कानून मंत्री थे शुरुआती दौर के, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, भारत रत्न डॉक्टर बी आर अम्बेडकर ने मनु के बारे में जो बातें कही हैं, जो लिखी हैं अपने वांग्मय में, वो अनेक पन्नों तक बिखरी पड़ी हैं। लेकिन उन्होंने 1927 में 25 दिसंबर को इन महाशय मनु की जो संहिता है, मनुस्मृति जिसका नाम है, और जिसमें 12 अध्याय हैं, लगभग ढाई हजार श्लोक हैं, और इन श्लोकों और इन अध्यायों में असमानता के सिद्धांत को जिस तरह प्रतिपादित किया गया है, न्याय को जिस तरह से पूरी तरह मुट्ठी भर लोगों के हाथों में केंद्रित किया गया है, जिस तरह एक ऐसा दर्शन बुना गया है संहिता के नाम पर जो उत्पीड़न और शोषण को, अत्याचार को जायज ठहराता है, उस मनुस्मृति और उस मनु को बाबा साहब डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने पूरी तरह खारिज किया। उन्होंने 1927 के 25 दिसंबर को जो बहुत उनका बहुचर्चित महासत्याग्रह था, उस दरमियान मनुस्मृति को जलाया। हजारों लोगों के साथ मनुस्मृति का दहन किया। अब सवाल इस बात का है कि माननीय जस्टिस अब्दुल नजीर साहब, एस अब्दुल नजीर साहब, जिस मनु का नाम ले रहे हैं और जिनकी संहिता के बारे में डॉक्टर बी आर अंबेडकर क्या नहीं कह चुके हैं, उसे अत्याचार, अनाचार, उत्पीड़न, शोषण, दमन, असमानता की संहिता बचा बता चुके हैं, उसका दहन कर चुके हैं उनकी संहिता का। अगर उस मनु का नाम सुप्रीम कोर्ट के एक सर्विंग जज साहब ले रहे हैं तो निश्चित रूप से उनको व्याख्यायित करना चाहिए था कि आखिर मनु के वे कौन पहलू हैं जिनकी वो चर्चा कर रहे हैं। लेकिन वो सिर्फ मनु का नाम लेकर आगे बढ़ते हैं तो इससे मनु टोटेलिटी में सामने आते हैं, और जब टोटेलिटी में सामने आते हैं, संपूर्णता में सामने आते हैं, तो वो असमानता के प्रतीक के रूप, रूप में ही सामने आते हैं। इसलिए सवाल उठता है कि जस्टिस एस नजीर साहब आखिर किस भारतीकरण की बात कर रहे हैं? ये जुडिशियल सिस्टम का भारतीकरण होगा या ब्राह्मणीकरण होगा? डॉक्टर अंबेडकर इस मामले में बिल्कुल साफ-साफ कहते हैं कि आधुनिक भारतीय राष्ट्र को आधुनिक न्याय विधान चाहिए और भारतीय संविधान इसी की कोशिश करता है। हम भारत के लोग प्रियम्बुल से शुरू करके वो संविधान लोकतंत्र की, लिबर्टी की, भ्रातृत्व की और समानता की वकालत करता है। समानता, लिबर्टी यानी स्वतंत्रता और भ्रातृत्व, इन तीन जो बड़े पहलू हैं लोकतंत्र के, बहुत सारे लोग इसकी फाउंडेशन, इसके आधार दुनिया की महान क्रांतियों में ढूंढ सकते हैं, फ्रांस की राज्य क्रांति से लेकर अन्य दुनिया की क्रांतियाँ। लेकिन बाबा साहब अंबेडकर तमाम आधुनिक राष्ट्रों के निर्माण की प्रक्रिया क्रांतियों के अलावा इसका बहुत बड़ा आधार बौद्ध दर्शन में तलाशते हैं। और बौद्ध दर्शन पर जब वो टिप्पणी करते हैं तो उन टिप्पणियों की रोशनी में इस बात को समझा जा सकता है कि बाबा साहब ने इन तत्वों को, जो संविधान के बुनियादी तत्व हैं, आधारभूत तत्व हैं, उनको कहां से ग्रहण करने का की प्रेरणा ली होगी। इसलिए दोस्तों, मैं आज इस विषय पर इसलिए AajKiBaat में यह चर्चा कर रहा हूं क्योंकि सिर्फ एक, दो या तीन व्यक्तियों की बात नहीं है। इंडियन जुडिशियल सिस्टम के डीकोलोनाइजेशन के बारे में इन दिनों काफी चर्चा हो रही है। मैंने अन्य भी कई जजों के भाषण विभिन्न सेमिनारों, विभिन्न संगोष्ठियों में देखे, राजनेताओं के देखे, और ये आश्चर्य की बात है, आश्चर्य की बात है कि अभी जो विवादास्पद धर्म संसद देश के कुछ एक हलकों में हुई, खासकर उत्तराखंड और छत्तीसगढ़ में, वहां भी कथित धर्मात्माओं ने जिन कुछ लोगों के नाम लिए उसमें मनु से लेकर के और इसी तरह के बहुत सारे लोग थे। अगर हमें अपनी प्राचीन विरासत से कुछ सीखना है तो उसमें लोकायत का भी दर्शन है, उसमें अन्य बहुत सारी चीजें हैं सीखने को। हम क्यों एक पक्षी होते जा रहे हैं? भारतीयकरण भारत की आवाम के पक्ष का होना चाहिए। भारतीयकरण मनुवादी दर्शन या ब्राह्मणीकरण की विचारधारा के साथ इसका कोई तालमेल नहीं हो सकता है। देश की 80% आबादी उसके सरोकारों, उसके विचारों, उसकी जरूरतों को नजरअंदाज करके किसी नए जुडिशियल सिस्टम की आधारशिला नहीं रखी जा सकती। माननीय जस्टिस एस अब्दुल नजीर साहब बहुत ही विद्वान और बहुत ही भले मानस माने जाते हैं, एक थारो जेंटलमैन। राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद में जिस ऐतिहासिक फैसले से राम मंदिर के निर्माण का रास्ता प्रशस्त हुआ, उस जजमेंट में जो पांच जजों की पीठ थी उसमें एक एस अब्दुल नजीर साहब भी थे। उनके कई फैसले बहुत महत्वपूर्ण हैं। सन 2017 में वो सुप्रीम कोर्ट में जज के रूप में पदस्थापित हुए और कई महत्वपूर्ण वो फैसले अब तक दे चुके हैं, जिनमें जैसा मैंने बताया कि राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद का फैसला भी एक उसमें शामिल है, जो खासकर जो टेम्पल के निर्माण का रास्ता प्रशस्त करता है। वह कर्नाटक के रहने वाले हैं, वहां पर वकालत भी कर चुके हैं लंबे समय तक।
तो उनका जो ये वक्तव्य एक संगोष्ठी में आया है decolonisation of Indian judicial system को लेकर, और उसमें जिस तरह उन्होंने प्राचीन काल की कुछ विभूतियों, बहुत सारे लोग उनको विभूति मानते हैं, उनको उन्होंने कोट किया है, उनका नाम लिया है, कोट तो नहीं किया है, उनका नामोल्लेख किया है, और उनके विचारों, उनके दर्शन से सीखने और इनरिच करने और समृद्ध करने की बात की है इंडियन जुडिशियल सिस्टम को। मैं समझता हूं कि उस पर गंभीर चर्चा की जरूरत है और उसको, उसका मूल्यांकन, उसका मूल्यांकन सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए किया जाना चाहिए। तो डीकोलोनाइजेशन की जो बात छिड़ी है उसका यह पहलू तो सही है कि जुडिशियल सिस्टम को ज्यादा मॉडर्न, ज्यादा समतामूलक बनाने की जरूरत है। न्याय भीख नहीं है कि हम न्याय की अपील करें, लेकिन न्याय कैसे होना चाहिए? न्याय पर कुछ लोगों का न्याय, कुछ लोग, कुछ लोगों का आधिपत्य न्याय के विधान पर नहीं होना चाहिए। मनुस्मृति तो असमानता का दर्शन है, उत्पीड़न का दर्शन है, अत्याचार की संहिता है, जैसा डॉक्टर बी आर अम्बेडकर ने कहा है। इसलिए ऐसे लोगों की संहिताओं की रोशनी में भारत के जुडिशियल सिस्टम को समृद्ध नहीं किया जा सकता है, सिर्फ विनष्ट किया जा सकता है, सिर्फ उसको और खराब किया जा सकता है। तो साहब, आज इन्हीं शब्दों के साथ AajKiBaat में इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।